परिंदों को मंजिलें मिलेंगी यकीनन, ये उनके फैले हुए पर बोलते हैं। परिंदों को मंजिलें मिलेंगी यकीनन, ये उनके फैले हुए पर बोलते हैं। और वो लोग रहते हैं अक्सर खामोश, जमाने में जिनके हुनर बोलते हैं। तो आप भी ज़्यादा बढ़ बढ़ के बात करने से अच्छा है कुछ करके दिखाएं। नमस्कार साथियों, मैं राजकुमार आप सभी का PVR Study परिवार में बहुत बहुत स्वागत करता हूं। आज आप पढ़ेंगे कक्षा नौ की NCERT गणित प्रश्नावली 9.3 क्वेश्चन नंबर 6। क्वेश्चन थोड़ा सा हार्ड लेवल का नहीं बोले, मीडियम लेवल का है, लेकिन आप बहुत आसान नहीं है। पीछे देखिए क्या लिखा है, कह रहा है कि चतुर्भुज ABCD विकर्ण AC और BD परस्पर बिंदु O पर इस प्रकार प्रतिच्छेद करते हैं। यानी कहने का मतलब आप समझिए, चतुर्भुज का मतलब क्वाड्रेटरल, विकर्ण का मतलब डायगोनल, ठीक है। आइए मैं आपको दिखाऊं, हाँ पढ़ लीजिए। इस प्रकार प्रतिच्छेदित करते हैं कि OB जो है वो OD के बराबर है। यदि AB CD के बराबर है तो दर्शाइए यानी सिद्ध कीजिए कि area of DOC equal area of AOB, ऐसा दिया गया है, ये हमें सिद्ध करना है, ठीक है। अगर आप लोग कहो तो मैं इसे इंग्लिश में भी पढ़ के सुना देता हूं, लेकिन कोई मतलब निकलने वाला नहीं है। क्वेश्चन आप देख रहे हो, हल करें इसको, स्क्रीन से इसको हटा देते हैं। अब ये हमारा रियल वाला फिगर आया। इसमें कह रहा था कि इसके जो दोनों विकर्ण है वो एक दूसरे को प्रतिच्छेदित करते हैं। तो देखो बाबू, ये हम इनके विकर्ण खींच दे रहे हैं और ये एक दूसरे को प्रतिच्छेदित करते हैं, जहां पर उनका नाम है ओ। क्या नाम है? ओ, ठीक है। अब आगे समझना, इसमें आगे और भी कुछ कह रहा था करने को, क्या जरा पढ़िए क्वेश्चन। नहीं, सिर्फ इतना ही दिया था, लेकिन इसमें एक और भी चीज कह रहा है कि ओ बी ओ डी के बराबर है। बेटा ओ और बी जो है ये ओ डी के बराबर है। भाई सीधी सी बात है, सिंपल सा है, वो तो होगा ही। ओ बी जो है वो ओ डी के बराबर होगा, इसमें कोई दो राय नहीं है, क्योंकि जो ओ बी है ओ डी के बराबर है, क्योंकि ये पूरा पूरा इसको प्रतिच्छेद कर रहा है, आधा आधा बांट रहा है, तो आधा आधा दोनों तरफ अपने साइड बराबर होगा, ठीक है। इसमें लिखिए दिया है, क्या क्या दिया है लिख लीजिए सभी, गिवन हिंदी में लिख लीजिए, दिया है, क्या क्या दिया है लिखिए, चतुर्भुज ए बी सी डी तथा चतुर्भुज ए बी सी डी तथा आ, तथा नहीं, जिसमें एक चतुर्भुज दिया है ए बी सी डी, लिखो भाई लिखो, जिसमें ए बी जिसमें ओ बी ओ डी के बराबर है, लिख लिया, जिसमें ओ बी बराबर ओ डी, और आगे लिखो ए बी बराबर सी डी, ए बी बराबर सी डी, ये इतना इसमें दिया है, ठीक है। इसमें थोड़ी हमें रचना करना पड़ेगा, कंस्ट्रक्शन करना पड़ेगा बेटा। हाँ, कंस्ट्रक्शन हिंदी वाले लिख लीजिए रचना। रचना क्या करेंगे, लिखो रेखा एसी के लंबवत डी एन व बी एम खींचा। रेखा, रेखा एसी, एसी के लंबवत कौन कौन सा खींचेंगे, बी एम व डी एन खींचेंगे। बी एम यानी ये, ठीक है, बी एम व डी एन यानी ये, ये हमें इसमें कंस्ट्रक्शन करना है क्योंकि ये जरूरी है, अभी आगे देखो पता चलेगा। रचना में लिख लो, रेखा एसी के लंबवत डी एन व बी एम खींचा। आप ध्यान दीजिए, इसको रचना मैंने लिख लिया जो भी लिखना था। देखिए कुछ बच्चे नाम के चक्कर में पड़े हैं बेटा, परेशान ना रहो, उनके नाम मैं बोल देता हूँ अभी अभी जो जुड़े हैं। शिवम विश्वकर्मा और हरमंस दालिया, रवि प्रकाश सिंह, श्रेयांश गोस्वामी, पंकज, शुभम यादव, अशोक मीना और सरवन, नीरज, कालुआ यादव, आशीष और रवि कुमार, प्रीतम कुमार, नीरज झा, प्रियंका सिंह, बहुत से बच्चे जुड़े हैं बेटा। देखो सबका नाम यहाँ पर लेना संभव नहीं है, रोज क्लास में जुड़ोगे तो हम नाम बोलेंगे, ठीक है। आगे चलो पढ़ते हैं। ये रचना करना था, मैंने कर दिया। अब आगे देखिए, त्रिभुज बी ओ एम, त्रिभुज कौन कौन, बी ओ एम, यानी जो ये छोटा सा त्रिभुज बना है, यहाँ पे लिखो, यहाँ पे लिखो त्रिभुज बी ओ एम और त्रिभुज कौन सा, डी ओ एन में, ठीक है, जो नया नया बना अभी डी ओ एन, यानी इस छोटे वाले त्रिभुज में जिसमें मैंने वन लिख दिया और इसमें टू, इन दोनों त्रिभुज में हमें क्या करना है, कुछ चीजें निकालनी है। जहां जहां मैंने वन टू लिखा वही दो त्रिभुज हैं। क्या क्या लिखना भैया, जो जो दिया लिखो, लिखो D O N, angle D O N, यानी बेटा जो एंगल ओ है ये दोनों एंगल आपस में बराबर होंगे, एंगल बी ओ एम, हम्म, ये दोनों बराबर हैं, क्यों, वर्टिकली अपोजिट, लिख लो ब्रैकेट में शीर्षाभिमुख कोण, क्या है, शीर्षाभिमुख कोण, या इंग्लिश में लिख लीजिए वर्टिकली अपोजिट है। क्यों इक्वल है बेटा, वर्टिकली अपोजिट है, ठीक है। हिंदी बड़ी कठिन है, अभिमुख कोण, इसलिए लिख दे रहा हूं हिंदी में, इंग्लिश वाले लिख लेंगे वर्टिकली अपोजिट, इसलिए ये इक्वल है, ठीक है बेटा, इसमें किसी को कोई दिक्कत नहीं। एंगल एन लिखो, angle N equal angle M, ये एन और एम बराबर क्यों है भैया, लिखो ईच 90 डिग्री, ईच 90 डिग्री लिख लियो, प्रत्येक समकोण है, यानी क्या है, नब्बे अंश के हैं। यन और यम दोनों क्या है भाई, ये दोनों क्या है, नब्बे नब्बे अंश के हैं। डन, आगे बढ़े। इसमें और भी कुछ है, वो क्या है, लिखो डी ओ बराबर बी ओ, डी ओ बराबर बी ओ। क्यों है बेटा ये गिवन, ये दिया है, हिंदी में लिख लीजिए दिया है, मुंह से भी बोल रहा हूं ना, सुनते जाओ, कोई दिक्कत नहीं ना, चलो इतना ठीक है। अब आगे समझते चलिए, जो एंगल डी ओ एन है और B O M, D O N और बी ओ एम, ये दोनों सर्वांगसम हो गए। कैसे, ए ए एस से, लिखो नीचे, यहाँ पे लिखो इसलिए, इसलिए त्रिभुज D O N, D O N, ये दोनों क्या है, सर्वांगसम है। कौन कौन, बी ओ एम। ओके, कैसे बाई, भाई देखो एंगल एंगल साइड प्रॉपर्टी से ए ए एस, ठीक है, कोण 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 भुजा प्रॉपर्टी से, ठीक है, ये दोनों क्या हो गए, सर्वांगसम हो गए। अब आगे देखते जाओ, आगे देखते जाओ, अगर ये दोनों सर्वांगसम हो गए बेटा, ये दोनों सर्वांगसम हो गए तो इसमें से अभी और एक चिंगारी निकलेगी। वो चिंगारी कौन सी निकलेगी पता है तुम्हें? लिखो डी सी एन, यहाँ पे लिखो, इधर साइड में आ जाओ, समझते जाओ, यहाँ पे अब आ जाओ, यहाँ पे, यहाँ होने के बाद में यहाँ आ जाओ, लिखो त्रिभुज डी सी एन, समझना फिर से, डी सी एन, अगर ये दोनों त्रिभुज बेटा जो ने वन लिखा था मैंने, ये वन और टू, अगर ये दोनों सर्वांगसम है आपस में, हम्म, अगर ये सर्वांगसम है तो क्या होगा, समझना यहाँ पे, अब इनको मिटा देता हूं, लिखो फटाफट, लिखो लिखो लिखो, डी सी एन ये बराबर होगा बेटा किसके, डी सी एन किसके बराबर होगा भाई, लिखो लिखो फटाफट, लिखो लिखो लिखो, एक मिनट रुको बताता हूं, लेकिन ऐसे आपका थोड़ा लंबा हो जाएगा मुझे ऐसा लग रहा है, आप एक थोड़ा अलग तरीका करिए इसमें। एक मिनट एक मिनट, थोड़ा बैक चलिए, थोड़ा सा फ्लैश बैक में आइए। ये इतना हो गया ना बेटा। देखो अगर कोई भी दो त्रिभुज आपस में सर्वांगसम है, सर्वांगसम को इंग्लिश में क्या बोलते हैं भाई जानते हो? अरे समरूप को सिमिलरिटी बोलते हैं ना, सर्वांगसम को कंग्रुएंट बोलते हैं। क्या बोलते हैं? कंग्रुएंट। अगर दो ट्राइंगल आपस में कंग्रुएंट हैं तो उनके एरिया भी आपस में बराबर होते हैं। तो आप लिखो, यहाँ पे लिखो area of D O N equal area of B O M, दोनों के एरिया भी आपस में क्या होंगे बेटा, बराबर होंगे। ब्रैकेट में लिख लो क्योंकि सर्वांगसम है। क्या है? क्योंकि सर्वांगसम है, सर्वांगसम है मतलब कंग्रुएंट है। ये हो सकता है ऐसा, अगर दोनों त्रिभुज आपस में सर्वांगसम है तो इनके एरिया भी आपस में क्या होगी, इक्वल होगी। अब नीचे लिखिए इसलिए डी सी एन बराबर बी ए एम, इसलिए डी अभी अभी जो मैंने लिखा था डी सी एन इक्वल भाई डी सी एन उधर वाले जो इसके एक प्रकार से समकक्ष दिया उसके बराबर होगा, यानी बी ए एम के। कौन कौन? बी ए एम। जैसे इधर बी ए एम है वैसे इधर ये डी सी एन है, भाई इधर जैसे ऐसे ये भी है, तो लिखो बी ए एम, ये इसका क्या होगा? बराबर होगा। लिख लो फटाफट इतना। और एंगल एन एंगल एम के बराबर होगा, इसमें भी ये शामिल है, इसमें भी ये छूट नहीं सकता है। डी सी एन इसमें भी एन शामिल है और बी ए एम इसमें भी एम शामिल है। तो आप लिखोगे angle N equal angle M, ये हो सकता है। ब्रैकेट में लिखो प्रत्येक 90 अंश का है, ईच 90 डिग्री लिख लीजिए, प्रत्येक समकोण है या प्रत्येक 90 अंश का है, या फिर इंग्लिश में लिख लो ईच 90 डिग्री। ये दो चीजें मिल गई। आगे देखते जाओ। अभी सी डी ए बी के बराबर होगा कौन? सी डी ए बी ये बराबर होगा, ये दोनों काहे को बराबर होगा भाई? ऐसी कौन सी मुसीबत है? लिखो मैं बताता हूं। सी डी ए बी के बराबर होगा, लिखो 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 फटाफट लिखो, C D equal A B. जल्दी करो जल्दी करो, अभी मैं सब कारण लिखवाता चल रहा हूं। आगे बढ़े, इसमें कोई दिक्कत, किसी को कोई डाउट नहीं ना? देखो बेटा सी डी ए बी के बराबर होगा, बराबर क्यों होगा? क्योंकि दिया है। दिया कैसे है? अगर आप ए बी सी डी को एक समांतर चतुर्भुज मान रहे हो, तब भी समांतर चतुर्भुज की जो भुजाएं होती हैं, आमने सामने की भुजाएं क्या होती हैं? आपस में बराबर और समांतर होती हैं ना। तो एक तो ये तरीका हो सकता है, ये रीजन हो सकता है कि सी डी ए बी के बराबर है। दूसरा रीजन ये भी हो सकता है कि जो बीच में ये हमने डी और एन का जो कंस्ट्रक्शन किया था, ये एक समकोण त्रिभुज बना रहा है ना, इस पे एन पर बना रहा है ना, तो इसके आधार पर अगर ये लंब है, ये आधार है, तो ये क्या है? कर्ण है, हाइपोटेनियस है। वैसे इसमें भी क्या है? ए बी हाइपोटेनियस है। और अगर दोनों त्रिभुज आपस में सर्वांगसम है तो इनकी भुजाएं भी क्या होंगी? आपस में बराबर होंगी। सिंपल सी बात है, हाइपोटेनियस इसके हाइपोटेनियस यानी कर्ण के बराबर होगी। तो ये दो कारणों से ये बराबर हो सकती है, ठीक है, इतना दिक्कत नहीं कोई। अब देखिए डी एन जो है वो बी एम के बराबर होगा, डी एन ये बराबर होगा बी एम के, यानी इसमें का जो डी एन है वो इसमें के बी एम के बराबर होगा। क्यों बराबर होगा? क्योंकि अभी अभी हमने इनको क्या किया है? सर्वांगसम सिद्ध किया है। लिखिए, चूंकि डी ओ एन सर्वांगसम है, लिख लिए, आगे बढ़े। चलिए तो बेटा इस तरह से डी एन जो है वो बी एम के बराबर हो जाएगा। बराबर क्यों हो जाएगा? क्योंकि दोनों क्या है? कांग्रुएंस है आपस में, सर्वांगसम है। तो सीपीसीटी से, ये सीपीसीटी का मतलब congruent part of Corresponding, sorry, corresponding part of congruent triangle. CPCT का ये मतलब होता है corresponding part of congruent triangle, जो आपने पढ़ा था कॉन्सेप्ट, उसके अनुसार डी एन बी एम के बराबर होगा। यानी जो दो सर्वांगसम त्रिभुजें आपस में, उनकी जो संगत भुजाएँ होती हैं वो हमेशा बराबर होती हैं, याद रखना। सर्वांगसम त्रिभुज की संगत भुजाएँ आपस में बराबर होती हैं। और अगर ये त्रिभुज, ये जहाँ मैं हाथ रख रहा हूं, ये दोनों अगर आपस में, ये दोनों क्या है बेटा, सर्वांगसम है, तो इनकी जो संगत भुजाएँ हैं, मतलब उसकी साइड की या एक प्रकार से बात करें उसके लेवल की भुजाएँ आपस में क्या होंगी, बराबर होंगी। करस्पॉन्डिंग संगत का मतलब ऐसे समझ लो, जैसे भारत देश के जो प्रधानमंत्री जी हैं और अगर बात करें श्रीलंका जी के देश के प्रधानमंत्री जी के क्या हैं, बराबर। मतलब बराबर का मतलब ये समकक्ष, यानी उनका लेवल बराबर है, वो भी अपने देश के प्रधानमंत्री हैं, वो भी अपने देश के प्रधानमंत्री हैं। समझ रहे हो ना? अब पता नहीं श्रीलंका में प्रधानमंत्री होते हैं कि नहीं होते हैं, ये जनरल नॉलेज का विषय है, इसके बारे में हम बात नहीं कर रहे हैं, लेकिन हाँ मैंने आपको कॉन्सेप्ट सिखाया, ठीक है। जैसे मास्टर आपके स्कूल के और हमारे स्कूल के दोनों क्या है, बराबर है, क्योंकि दोनों क्या है, मास्टर है, तो बस वैसे ही, ठीक है। अब ये कहो मास्टर जी मैडम के बराबर है तो नहीं, ये गड़बड़ अलग है। फिर इतना हो गया, इतना लिखिए, फिर आगे बढ़ते हैं। जल्दी करिए, मिटा के आगे बढ़ेंगे, बहुत जल्दी करें। अब देखिए ऊपर लिखेंगे, ध्यान देना। अब बेटा अगर ये तीन चीजें हमें मिल गई, ये तीन चीजें हमें क्या हो गई, मिल गई, दो भुजाएँ मिल गई, एक कोण बराबर मिल गया ना, तो हम कह सकते हैं कोण नहीं, एक कर्ण बराबर है इसमें, कोण नहीं, एक कर्ण बराबर है। हाँ क्यों, कोण भी तो बराबर है, हाँ ठीक है, एक कोण भी बराबर है, एक कर्ण भी बराबर है। कर्ण मतलब कौन, अभी जो मैंने बताया था ना, सी डी और ए बी, ठीक है। तो लिखिए, अब ये दोनों त्रिभुज क्या है, कैंगुरेंस हो गए। इफ लिए यहाँ पर आके लिखिए, इफ लिए ट्राइंगल कौन कौन, ये जो अभी अभी यहाँ पर आप देख रहे हो, लिखो फटाफट, लिखो लिखो लिखो, क्या आगे जल्दी लिखो, डी सी एन कैंगुरेंट हो गया बी ए एम के, डी सी एन ये कैंगुरेंट हो गया किसके, बी, लिखो पहले, लिखो लिखो, डी सी एन ये कंग्रेंट हो गया किसके, बी ए एम के। कौन कौन, आइए यहाँ देखिए, बी ए एम, यानी इधर का ये त्रिभुज अगर हम बात करें, इसमें ए लिख दें, इसमें बी लिख दें, तो ये त्रिभुज ए और बी दोनों क्या हो गए आपस में, कंग्रेंट हो गए। लेकिन इधर भी बी है, इधर भी बी है, आप कंफ्यूज करोगे, ठीक है, समझ गए ना क्यों हो गया ये। लिखिए बाई आर एच एस, अब आर एच एस आप लोग जानते हो ना, ये सब पढ़े होगे। देखो ये जो लोगों ने कंसेप्ट नहीं पढ़ा उन्हें समझ में नहीं आएगा, इसलिए आपको परमीय आनी चाहिए। इसके पहले जो परमीय सिखाई गई हैं कक्षा सात में, कक्षा आठ में जो मैथ आप पढ़े हो आपको आनी चाहिए। नहीं आती हैं तो आप उसे फिर पढ़ लीजिए, बेसिक सीख लीजिए। चलिए इतना हो गया, आगे बढ़ें। अब यहाँ पे क्या करोगे इसके बाद में, यहाँ पे लिखो इसलिए एरिया ऑफ, लिखो area of triangle D C N equal B A M, D C N equal area of B A M. ये हो गया आपका equation number second. Equation number first अभी आपका बना था कहाँ, जब हम डी ओ एन को बी ओ एम के बराबर करे थे, वो इक्वेशन नंबर फर्स्ट था, आप लोग लिख लीजिए। ठीक है बेटा, हाँ कोई दिक्कत नहीं ना किसी को? आगे चलें, सब कुछ चल रहा ना सही, मस्त है? चलो कभी कभी थोड़ा बहुत अटक रहा होगा। हाँ कमेंट सबका दिख रहा है बेटा, कमेंट सबका दिख रहा है, नाम बोलूंगा फटाफट, अभी टेंशन मत लो। चलो आगे बढ़ो, आगे बढ़ो, आगे बढ़ो। ब्रैकेट में लिख लो चाहे तो, क्योंकि सर्वांगसम त्रिभुज का क्षेत्रफल बराबर होता है, इसमें लिख लो, क्योंकि सर्वांगसम त्रिभुज का क्षेत्रफल बराबर होता है, क्योंकि सर्वांगसम त्रिभुज का क्षेत्रफल बराबर होता है, इसलिए दोनों क्या हो जाएंगे, बराबर हो जाएंगे। ठीक है, कोई दिक्कत नहीं ना। अब नीचे लिखो समीकरण एक व समीकरण दो से, इक्वेशन नंबर फर्स्ट और सेकंड से। इक्वेशन नंबर सेकंड ये है, कुछ लोग कंफ्यूज होंगे कि इक्वेशन नंबर फर्स्ट कहाँ गया, एक मिनट रुको मैं बताता हूँ। इक्वेशन नंबर फर्स्ट लिखो, डी ओ एन बराबर बी ओ एम था, यहाँ साइड में लिखवा दे रहा हूँ, इसको इसमें नहीं लिखना, समझने के लिए लिखवा दे रहा हूँ। दिख रहा ना बेटा ऊपर लिखो area of D O N, area of D O N equal area of B O M. ये फर्स्ट नंबर इक्वेशन था, अभी आप लिखे थे, अगर नहीं लिखे हो तो उसमें इक्वेशन नंबर फर्स्ट डाल दीजिए। ठीक है, ये पहला इक्वेशन था। तो बेटा नीचे लिखो इक्वेशन नंबर फर्स्ट और सेकंड से। देखिए कुछ बच्चे बहुत परेशान हैं कमेंट के चक्कर में, भाई क्या चाहते हो यार, हाँ पढ़ाई कर लो बबुआ, हाँ पढ़ाई कर लो। श्रेया दक्षवानी और कौन है, टी एम खान, हरमंस, शिवम विश्वकर्मा, आयुष यादव, बेटा पढ़ाई कर लो, पंकज, नरेंद्र सिंह तोमर, आ, क्या नाम है इनका, अशोक मीना। कमेंट आ रहा, पढ़ लो बेटा, पढ़ लो। लिखो equation number first and second को जोड़ने पर, equation number first plus equation number second, दोनों को जोड़ दीजिए, फटाफट जोड़िए। लिखो बेटा D O N plus डी सी एन, ठीक है, D O N D C N. अब कहोगे ये काहे जुड़ रहा है? भाई सीधी सी बात है, डी ओ एन इसका दाहिना बायां पक्ष है और इसका बायां पक्ष डी सी एन है, तो डी ओ एन पहले समीकरण से लिया और डी सी एन दूसरे समीकरण से लिया, ये बायां पक्ष था, दोनों का जोड़ दिया। अब इसका दाहिना पक्ष है बी ओ एम, इसका बाएं कहाँ गए बे, निकल ये, हाँ क्या है बी ए एम, दोनों जोड़ दिया, बस हो गया, यही तो जोड़ना था, लेकिन ये आंसर नहीं लाना था। फिर क्या करोगे, आओ डी ओ एन, डी इधर है ओ एन, और कौन जुड़ा है D C N, D C N, यानी अगर हम भैया इनको जोड़ेंगे बेटा और इनको जोड़ेंगे तो एक बड़का त्रिभुज बन रहा है कि नहीं, बन रहा है कि नहीं? डी ओ एन और D C N, D C N, इनको जोड़ेंगे तो बड़का वाला बन रही ना है, डी ओ सी बन रहा है ना कुछ की, हाँ तो लिखो area of D O C equal, इसी तरह से area of A O B हो जाएगा। हाँ भाई B O M B A M, B O M और बी ए एम, इनको जोड़ेंगे तो ये बी ए ओ या फिर ओ बी ए बन जाएगा ना, बन जाएगा, या ए ओ बी बन जाएगा। ठीक है, हो गया। ये आपका इक्वेशन इतना प्रूव करना था ना, इसमें कितने पार्ट थे? पहला पार्ट हो गया अभी तक, इसमें तीन पार्ट है, बहुत लंबा यार। चलो ठीक है, फटाफट कर लो, लिख लीजिए, स्क्रीनशॉट लीजिए, आपका पहला पार्ट हो गया इसमें का। बहुत जल्दी करिए, बहुत आसान नहीं है, बहुत लंबा है ये थोड़ा सा। चलो अगला सेकंड पार्ट बहुत ही आसान है बेटा, देखो बहुत ही सिंपल सा है। कह रहा है कि एरिया ऑफ डीसीबी बराबर एरिया ऑफ एसीबी, इतना हमें प्रूव करना है। ठीक है, बहुत ही आसान है, अब वेरी सिंपल सा है, आप इसे थोड़ा समझने की कोशिश करना, कमेंट के चक्कर में ना पड़ो बेटा, समझो। आओ देखो, लिखिए समीकरण एक से, समीकरण एक से, अभी समीकरण एक में क्या आया था, अभी अभी मैंने लिखा था, आप लोगों ने देखा भी था, सब लोगों ने। लिखो समीकरण एक में मिला था बेटा area of D O C A O B के बराबर था ना, था कि नहीं? डी ओ सी ये बराबर था ए ओ बी, इसके बराबर था ना। लिखो समीकरण एक में दोनों तरफ बी ओ सी जोड़ने पर, समीकरण एक में दोनों तरफ Area of B O C जोड़ने पर, देखिए दोनों तरफ हम कुछ भी जोड़ और घटा सकते हैं, लेकिन सिर्फ एक तरफ नहीं करेंगे, बस जो भी करेंगे दोनों तरफ। तो चलो कर लेते हैं बेटा, ये हो जाएगा डी ओ सी धन बी ओ सी, लिखो एरिया ऑफ डी ओ सी धन area of B O C equal, समीकरण एक में ए ओ बी भी था और इधर क्या जोड़ेंगे बी ओ सी, दोनों तरफ जोड़ना था। देखो भाई डी ओ सी, थोड़ा ध्यान से देखना इस फिगर में, डी ओ सी बेटा अगर इसमें हम बी ओ सी जोड़ दें, क्या जोड़ दें B O C, B O C, तो ये पूरा पूरा बन जाएगा। बोलो बन जाएगा कि नहीं? ये जहां मैं हाथ रख रहा हूं ये पूरा पूरा बन जाएगा, बन जाएगा ना। तो आप नीचे लिखोगे डी सी बी, लिखोगे area of D C B equal, उसी तरह से उधर साइड में अगर आप जोड़ोगे ए ओ बी में, ए ओ बी में बी ओ सी जोड़ोगे तो बेटा क्या होगा, ये नीचे वाला पूरा पूरा बन जाएगा ए सी बी। ठीक है, देखो ए सी बी, ये आपका इक्वेशन नंबर, ओ सॉरी दूसरा वाला हो गया प्रूव्ड, यही तो लाना था ना सेकंड, लिखो प्रूव्ड, सिद्ध हो गया, सेकंड पार्ट हो गया। जल्दी करिए, आगे बढ़िए, नेक्स्ट थर्ड पार्ट, बहुत जल्दी करिए, आपका ये छठा का सेकंड पार्ट डन। इसका अगला पार्ट देख लीजिए बेटा क्या कहता है, बड़ा इंटरेस्टेड है। थर्ड पार्ट कह रहा है, स्क्रीन पे आप क्वेश्चन देखिए, कह रहा है कि डी ए वो सी बी के बराबर है। ये हमें प्रूव करना है कि जो डी ए है वो सी बी के बराबर है या फिर ए बी सी डी एक समांतर चतुर्भुज है, पैरेललोग्राम है, ये सिद्ध करना है। यानी जो डी ए है वो सी बी के बराबर है, यानी ये डी ए या ए डी बी सी या सी बी के क्या है बराबर है, या फिर ए बी सी डी समांतर चतुर्भुज है, दोनों का मतलब एक है हुआ। ठीक है, लिखिए त्रिभुज डी सी बी और यहाँ पे लिखिए त्रिभुज डी सी बी और, और क्या है भैया डी सी बी और ए सी बी दोनों, त्रिभुज ए सी बी, हम किसकी किसकी बात कर रहे हैं, डी सी बी और ए सी बी। यानी अगर हम देखें तो डी सी बी का मतलब ये जहां जहां हम वन लिखे हैं वो क्या है, डी सी बी है, और ए सी बी का मतलब ये जहां जहां हम टू लिख रहे हैं वो क्या है, ए सी बी है। आप कहोगे एक में तो एक और दो दोनों लिखे हो, हाँ, तो ये जो है वो वन और टू दोनों में कॉमन आ रहा है, दोनों में कॉमन आ रहा है। ठीक है, ये दोनों क्या है लिखिए, दोनों समान आधार बी सी और समान आधार बी सी और समान समांतर भुजाओं के बीच बने हैं कि नहीं? बने हैं ना? बस आप इतना इतना लिख लो सीधा सीधा, दोनों समान आधार समान आधार बीसी पर बने हैं, ठीक है, बने हैं, अतः ये दोनों, अतः ये दोनों समान समांतर रेखा के बीच बने होंगे, ठीक है, और इनका क्षेत्रफल भी क्या होगा आपस में बराबर होगा। आप थोड़ा कम समझ पा रहे थे बोलकर, इसलिए मैंने लिख दिया, ठीक है। अब पढ़ लीजिए, किसी को कंफ्यूज नहीं होना चाहिए। बेटा जो डी सी बी है वो ए सी बी, ये दोनों जो हैं वो समान आधार बी सी पर बने हैं तथा इनका क्षेत्रफल भी एक समान है, इसलिए ये दोनों समान समांतर रेखा के बीच भी बने होंगे। और अगर ऐसी कंडीशन होगी तो सिंपल सी बात है, हम कह सकते हैं कि ए डी क्या, ए डी पैरेलल होगा किसके, बी सी के, यानी जो ए डी है बेटा, ए डी पैरेलल होगा बी सी के, तो हम नीचे कह सकते हैं इसलिए ए बी सी डी ये क्या होगा, इज अ पैरेललोग्राम। हिंदी में लिख दें, एक समांतर चतुर्भुज होगा, ठीक है। सिद्धम लिख दो, इति सिद्धम, अतः सिद्ध हुआ। इस तरह से आपका क्वेश्चन नंबर जो छठवां था वो द एंड हुआ, इसके सारे पार्ट खत्म हो चुके हैं। इसमें 16 क्वेश्चन है, और भी क्वेश्चन हम करवाएंगे अगली क्लास में बेटा, तब तक के लिए इंतजार करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करके रखिएगा और बेल आइकन प्रेस करिएगा। अगर आप इस क्लास को PVR study Facebook page पे देख रहे हैं तो हमें फेसबुक पर जरूर फॉलो कर लें, जिससे कि आप पूरी क्लासें देख सकें। PVR Study को यूट्यूब पे फॉलो करें, सब्सक्राइब करें और फेसबुक, ट्विटर, इंस्टाग्राम पे हर जगह एक ही नाम है PVR Study. हमसे जुड़े रहें और घर बैठे पढ़ते रहें। बहुत बहुत thank you आपको। जय हिंद साथियों। अगर कोई भी सवाल है तो नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करिए, हम उसे बताएंगे।